नमस्कार दोस्तों, मैं प्रदीप चंद्र, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तराखंड की कृषि, उद्योग और जो भी जन कल्याण की योजनाएँ सरकार द्वारा चलाई जा रही हैं उससे संबंधित तथ्यों के बारे में, जो कि आगामी परीक्षा के लिए खासे महत्वपूर्ण होंगी। दो बड़ी परीक्षाएँ प्रदेश में आयोजित होनी है, उसको ध्यान में रखते हुए ये वीडियो हमने रिवीजन के तौर पर बनाया है। इसमें ज़्यादा विस्तार से हम इस वीडियो में चर्चा नहीं करेंगे और ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है दोस्तों, क्योंकि इसमें कृषि, उद्योग और जो भी सरकार द्वारा जन कल्याण की योजनाएँ हैं वो सारी शामिल करने की कोशिश करी गई है, क्योंकि पूरा वीडियो केवल योजनाओं पर ही आधारित है, ताकि एक ही स्थान पर आपको संपूर्ण जानकारी योजनाओं से संबंधित मिल सके। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो अपने दोस्तों से अवश्य साझा करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य दबाएँ और अपने सुझाव और विचारों को हम तक अवश्य साझा करें। वीडियो में आप किस तरह सुधार चाहते हैं और किन क्षेत्रों की आपको जानकारी चाहिए वह हम आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। तो शुरू करते हैं अपना ये वीडियो। दोस्तों, पहली जो योजना हमारी है वो ग्राम्य टू योजना है। ग्राम्य टू योजना सरकार उत्तराखंड सरकार के द्वारा जो है पंद्रह जुलाई 2014 से लेकर के 2021 तक चलाई जा रही है। पूछा जाए कि ग्राम्य टू योजना कब से कब तक चलाई जा रही है, तो पंद्रह जुलाई 2014 से लेकर 2021 तक चलाई जा रही है। ठीक है, नई कृषि नीति योजना कब लागू की गई है? 2011-12 में जो है नई कृषि नीति योजना लागू की गई है 2011-12 में। ठीक है, उत्तराखंड सरकार के द्वारा नई कृषि नीति कब लागू की गई है? 2011-12 में। टर्शरी मृदा, पहले हम कृषि से संबंधित जो भी तथ्य हैं उसको यहाँ पर कवर करने हैं, फिर उसके बाद उद्योगों पर चलेंगे, फिर उसके बाद सरकार की जो योजनाएँ हैं उन पर चर्चा करेंगे। ठीक है, यहाँ पर बात हो रही है टर्सरी मृदा की। टर्सरी मृदा दोस्तों ये शिवालिक और दून क्षेत्र के बीच में पाई जाती है। माना ये शिवालिक रेंज है और ये यहाँ पर ये दून घाटी क्षेत्र है, तो इसके बीच में वाला जो भाग है यहाँ पर ये टर्सरी मृदा पाई जाएगी। ठीक है, उत्तराखंड में केवल एक ही जगह ऐसा है जहाँ पर जो है ज्वालामुखी चट्टानें पाई जाती हैं और जो है कि क्वार्ट्जर मृदा वहाँ पर पाई जाती है, वो है नैनीताल का भीमताल क्षेत्र में। नैनीताल के भीमताल क्षेत्र में जो है कि क्वार्ट्जर या ज्वालामुखी चट्टानें पाई जाती हैं, मिट्टी यहाँ पर पाई जाती है। ठीक है, उत्तराखंड के इतिहास में दोस्तों नौवां भू बंदोबस्त काफ़ी महत्वपूर्ण है। नौवां भू बंदोबस्त जो है कि ये अंग्रेज अधिकारी जो है विकेट्स के समय किया गया था, कुमाऊं गढ़वाल दोनों क्षेत्रों में किया गया था। ये जो है विकेट्स बंदोबस्त अठारह से लेकर अठारह सौ तिहत्तर तक ये चला था। तिरसठ से तिहत्तर यानी दस वर्ष का इसमें जो है दस वर्षों तक ये बंदोबस्त चला हुआ था विकेट्स के द्वारा, और इसमें भूमि को जो है पाँच वर्षों में, पाँच वर्गों में बांटा गया था। ठीक है, भूमि को पाँच वर्गों में पूछा जाए कि विकेट्स बंदोबस्त के अंतर्गत भूमि को कितने वर्गों में बांटा गया, तो पाँच वर्गों में बांटा गया। विकेट्स बंदोबस्त कब लागू किया गया, कब से कब से कब तक चला, तो अठारह सौ तिरसठ से अठारह सौ तिहत्तर तक। और ये कौन सा बंदोबस्त था, विकेट्स बंदोबस्त, ये नौवां बंदोबस्त था। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं चाल खाल एक योजना है, चाल खाल योजना। चाल खाल योजना जो है ज़मीनी स्तर या भूजल सुधार को लेकर के था, जल स्तर को सुधारना ज़मीनी स्तर का। ठीक है, क्योंकि अभी इतनी ज़्यादा पानी की समस्या उत्पन्न हो रही है तो उसको जल स्तर को सुधारने के लिए था भूजल को। ठीक है, चाल खाल योजना।
शारदा नहर का निर्माण कब किया गया? शारदा नहर का निर्माण दोस्तों 1928 में किया गया। यह नहर जो है उधम सिंह नगर और साथ ही जो है कि चंपावत के क्षेत्रों को, चंपावत का जो टनकपुर वाला एरिया है उसमें जो है कृषि कृषि के सिंचाई के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। 1928 में ये बनी थी शारदा नहर, ठीक है। शारदा नदी नदी पर टनकपुर क्षेत्र से निकाली गई है, टनकपुर बनबसा क्षेत्र से, ठीक है। ये उधम सिंह नगर, खटीमा, किच्छा, खटीमा और सितार नानकमत्ता के आसपास तक ये आती है, ठीक है। इसके अलावा जो है नलकूपों द्वारा जो सर्वाधिक सिंचाई है दोस्तों, नलकूपों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई जो है हरिद्वार में की जाती है पहले नंबर पर, और उसके बाद यूएस नगर में। नलकूपों द्वारा जो सर्वाधिक सिंचाई कहाँ की जाती है? हरिद्वार में, उसके बाद उधम सिंह नगर में नलकूपों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई की जाती है। नहरों के द्वारा सर्वाधिक सिंचाई दोस्तों, नहरों के द्वारा सर्वाधिक सिंचाई नैनीताल में की जाती है और दूसरे नंबर पर नहरों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई देहरादून में की जाती है, ठीक है। नैनीताल में पहले स्थान पर नहरों द्वारा, दूसरे स्थान पर देहरादून। नलकूपों में पहले स्थान पर हरिद्वार, दूसरे स्थान पर उधम सिंह नगर। प्रतिशत के आधार पर नहरों से सिंचाई की अगर बात करेंगे तो ये रुद्रप्रयाग जनपद में, रुद्रप्रयाग जनपद में प्रतिशत के आधार पर नहरों द्वारा सबसे ज़्यादा सिंचाई की जाती है और फिर बागेश्वर जनपद में नहरों द्वारा सबसे ज़्यादा सिंचाई की जाती है। आपको याद रखना है। अगर बात करें शुद्ध सिंचित क्षेत्र की, शुद्ध सिंचित क्षेत्र सर्वाधिक यूएस नगर में है और उसके बाद हरिद्वार में। सर्वाधिक शुद्ध सिंचित क्षेत्र की बात करेंगे यूएस नगर और हरिद्वार में। नलकूपों द्वारा सर्वाधिक हरिद्वार में और दूसरे नंबर पर यूएस नगर में, ठीक एक दूसरे के अपोजिट हैं शुद्ध सिंचित क्षेत्र में, ठीक है, आपको याद रखना है। शुद्ध सिंचित क्षेत्र में सबसे कम चमोली में शुद्ध सिंचित क्षेत्र सबसे कम है, फिर उसके बाद अल्मोड़ा जिले में है। चमोली में सबसे कम शुद्ध सिंचित क्षेत्र है, फिर अल्मोड़ा में है, ठीक है, आपको याद रखना है। सर्वाधिक और सबसे कम याद रखना है, सर्वाधिक शुद्ध सिंचित क्षेत्र यूएस नगर और सबसे कम चमोली में, ठीक है। अब बात करते हैं बागवानी से संबंधित थोड़ा सा। राज्य में जो भी पहला सेब का उद्यान लगाया गया था, पहला सेब का जो बाग लगाया गया था वो 1925 में हरसिल उत्तरकाशी में लगाया गया था, ठीक है। कब लगाया गया था राज्य का जो है पहला पहला जो है कि सेब का बाग, राज्य में पहला सेब का बाग लगाया गया था 1925 में हरसिल उत्तरकाशी में, ठीक है, आपको याद रखना। हरसिल जो है कि अपने सेबों के लिए मशहूर है, सेब की कृषि के लिए, ठीक है, बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। सघन सघन और मिनी दो है, मतलब गहराई के साथ और छोटी, मतलब एक व्यापक स्तर पर लेकिन छोटे स्तर पर किया जाएगा। ये जो है कि सघन मिनी जो है डेयरी योजना कब शुरू की गई है? 2001 और और 2002 के बीच में करी गई, ठीक है, 2001 2002 के बीच में सघन मिनी डेयरी योजना आरंभ की गई है 2001 2002 के बीच में। और इसके बाद अगर बात करें समन्वित डेयरी योजना कब शुरू की गई? 2002 2003 के बीच, केवल एक वर्ष का अंतर है 2002 2003 में समन्वित डेयरी और सघन मिनी डेयरी 2001 2002 के बीच में। उत्तराखंड जो है मत्स्य नीति लागू की गई थी उत्तराखंड सरकार द्वारा, ये देश का पहला राज्य था जिसने मत्स्य नीति लागू करी थी 2002 में। आपको याद रखना है कि उत्तराखंड में जो मत्स्य नीति जो है लागू की गई है, कब लागू की है? 2002 में लागू की गई है। किसने कब लागू की? 2002 में। और ये देश का पहला क्या है राज्य है, <clears throat> माफ कीजिएगा, देश का पहला राज्य कौन है? उत्तराखंड है, मत्स्य नीति को लागू करने वाला है, ठीक है, आपको याद रखना मत्स्य नीति को लागू करने वाला।
राज्य में एकीकृत ऊन विकास कार्यक्रम योजना चालू की गई है। भेड़ पालकों, भेड़ भेड़ पालन को बढ़ावा बढ़ावा देने के लिए और ऊन की जो है अच्छी गुणवत्ता को बनाए रखने के लिए। तो ये शुरू की गई 2004-2005 में ये योजना शुरू की गई। कब? ऊन विकास कार्यक्रम योजना सरकार के द्वारा कब शुरू की? 2004-2005 में, आपको याद रखना है। राज्य ने 2001 के बाद जो है पर्यटन वर्ष कब मनाया था? सबसे पहले राज्य सर, उत्तराखंड सरकार ने 2001 में मनाया था पर्यटन वर्ष। 2000 में उत्तराखंड राज्य की स्थापना हुई थी 9 नवंबर को, ठीक है। और उसके बाद जो है 2015 में दूसरा पर्यटन वर्ष बनाया गया राज्य सरकार के द्वारा। कब बनाया गया? 2015 में दूसरा पर्यटन वर्ष। पहला कब बनाया गया था? 2001 में, ठीक है। पर्यटन के तहत जो है कि होम स्टे योजना शुरू की गई है राज्य सरकार के द्वारा। और ये होम स्टे योजना कब शुरू की है? अक्टूबर 2015 में। पूछा जाए कि होम स्टे योजना कब शुरू की गई है, तो अक्टूबर 2015 में होम स्टे योजना शुरू करी गई है, ठीक है। उत्तराखंड सरकार के द्वारा खनन नीति, खनन नीति कब लागू की गई है? 4 अप्रैल 2001 में जो है उत्तराखंड सरकार द्वारा खनन नीति लागू की गई है। जैसे आप देखते हो वन विभाग के अंतर्गत जो है कि ये खनन किया जाता है और ये पूरा राजस्व इसको राज्य सरकार को जाता है। खनन नीति जो है कब लागू की गई है? ये की गई है 2001 में 4 अप्रैल से, ठीक है, 4 अप्रैल 2001 से। किसके द्वारा किया गया है? उत्तराखंड वन विभाग के द्वारा ये किया जाता है खनन, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें उत्तराखंड में जो स्टेट सीड सर्टिफिकेशन की स्थापना की गई है, यानी कि स्टेट सीड यानी कि जो बीज होते हैं, बीज के गुणवत्ता के लिए, बीज की जो गुणवत्ता को बनाए रखने के लिए एक सर्टिफिकेट दिया जाता है। और उसकी योजना कब शुरू की गई है उत्तराखंड सरकार के द्वारा? 14 मार्च से शुरू की गई थी 2001 में, ठीक है। 14 मार्च 2001 में उत्तराखंड के द्वारा जो बीज सर्टिफिकेट योजना, सीड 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 सर्टिफिकेशन, ठीक है, स्टेट सीड सर्टिफिकेशन की योजना शुरू करी करी गई थी कब? 14 मार्च 2001 में। और ये अधिनियम कब का है? अगर पूछा जाए कि सीड सर्टिफिकेशन एक्ट क्या है, यानी कि बीज सर्टिफिकेशन अधिनियम क्या है, कब का है, तो ये 1966 का अधिनियम है, ठीक है, 1966 का अधिनियम है। बीज से संबंधित जो अधिनियम है, बीजों की गुणवत्ता से संबंधित जो अधिनियम है वो है आपका 1966 से, ठीक है। और इसके बाद उत्तराखंड में जो ऑर्गेनिक सर्टिफिकेशन एजेंसी है, ऑर्गेनिक यानी कि प्राकृतिक रूप से जो कृषि की जाती है, उसको कब लागू किया गया था? ऑर्गेनिक सर्टिफिकेशन की योजना कब शुरू की उत्तराखंड सरकार के द्वारा? ये एजेंसी की स्थापना की गई जो कि तय निर्धारित करती है कि जो भी हम खाद्य पदार्थों का उत्पादन करते हैं वो जो है कि प्राकृतिक रूप से किया गया है या फिर उसमें जो है कि बहुत ज़्यादा रसायनों का प्रयोग किया गया है। इसकी स्थापना कब की गई है? इसकी स्थापना करी गई थी 8 जून 2016 में, देहरादून में इसका मुख्यालय है, ठीक है। किसका? ऑर्गेनिक सर्टिफिकेशन एजेंसी की मुख्यालय कहाँ पर है? देहरादून में। स्थापना 8 जून 2006 में करी गई थी, ठीक है।
उत्तराखंड राज्य में जो है दोस्तों पाँच जिलों में जो है आपको नेशनल फ़ूड सिक्योरिटी मिशन के तहत लाया गया है, पाँच जिलों जिलों को, ठीक है। नेशनल फ़ूड सिक्योरिटी मिशन के तहत कितने जिलों को शामिल किया गया है? पाँच जिलों को शामिल किया गया है। कौन कौन से हैं? हरिद्वार है, पौड़ी है, अल्मोड़ा है, पिथौरागढ़ है, उधम सिंह नगर है, ठीक है। आपको याद रखना है, हरिद्वार, पौड़ी, अल्मोड़ा, पिथौरागढ़ और उधम सिंह नगर पाँच जिलों को शामिल किया गया है नेशनल फ़ूड सिक्योरिटी मिशन के तहत, ठीक है। राज्य में जैविक उर्वरकों की इकाइयों की संख्या कितनी है? छः इकाइयों की संख्या है। राज्य में जो कुल जो है जैविक उर्वरकों की इकाइयाँ कितनी इकाइयाँ हैं? जैविक उर्वरकों की छः इकाइयाँ हैं, ठीक है। और नेशनल फ़ूड सिक्योरिटी मिशन के तहत कितने राज्यों को, कितने जिलों को शामिल किया गया? पाँच जिलों को शामिल किया गया, ठीक है। इसके बाद जो है कृषि उत्पादन विपणन बोर्ड का गठन कब किया गया था, जो कि कृषि के प्रमुख औजारों के साथ साथ जो है बीज का जो है विपणन करती है, तो वो उसकी स्थापना की दिसंबर 2000 में की गई थी, ठीक है। एक इसको जो है मंडी परिषद भी कहा जाता है, मंडी आपको पता है ना, मंडी परिषद हर जगह हर हर एक एक निश्चित स्थानों पर जो है मंडी की स्थापना की गई है। हर जगह हल्द्वानी में है, देहरादून में है, और इसके साथ जो है कि हरिद्वार में है, लक्सर में है, बहुत जगह जो है मंडियों की स्थापना की गई है। तो ये मंडियों की स्थापना कब से की गई है? दिसंबर 2000 में की गई है, ठीक है, दिसंबर 2000 में। अगर पूछा जाए कृषि उत्पादन से विपणन बोर्ड की स्थापना कब की? दिसंबर 2000 में। अगर मंडी परिषद की स्थापना पूछता है तो तब भी आपको याद रखना है 2000 में, ठीक है। इसके बाद जो है एक किसान चैनल योजना, किसानों को जो है फसलों से संबंधित जो भी रोग होते हैं, जो भी चीज़ें फसलों से संबंधित जो भी जितनी भी जानकारियाँ उसको जो है कि दिया जाएगा टीवी के माध्यम से। तो किसान चैनल की योजना की शुरुआत कब की गई है? 21 जनवरी 2004 से। 21 जनवरी 2004 से किसान चैनल योजना शुरू किया गया। किसान चैनल योजना कब शुरू किया गया? 21 जनवरी 2004 में, ठीक है। कृषि विविधीकरण यानी कि कृषि में जो विविध विविधीकरण योजना, मतलब कृषि में अलग अलग क्षेत्रों में जो है कि विस्तार करना और अलग अलग जो है अलग अलग चीज़ों में संसाधित करना, मतलब जो भी कृषि से संबंधित अलग अलग नई नई विधियाँ हैं, नए नए जो है कि बीजों का, उत्तम बीजों का प्रयोग करना, वह योजना शुरू कब करी गई थी? उन्नीस सौ अट्ठानबे में तो आरंभ की गई थी पूरे देश में। पूरे देश में कब शुरू करी गई थी? ये करी गई थी उन्नीस सौ अट्ठानबे में करी गई थी। और लेकिन उत्तराखंड जब बना था 2000 में बना था, उत्तराखंड राज्य ने इसको क्रियान्वित करा था 2001 में। पूछा जाए कि उत्तराखंड द्वारा कृषि विधि कृषि जो है विविधीकरण योजना कब शुरू करी गई थी उत्तराखंड सरकार द्वारा 2001 में। अगर पूछा जाए कि उत्तराखंड विविधीकरण योजना कब लागू की गई, अगर केवल पूछा जाए कृषि विविधीकरण योजना, तब आपको उन्नीस सौ अट्ठानबे देना है। अगर उत्तराखंड आगे जोड़ दिया जाए, उत्तराखंड इसके आगे जोड़ दिया जाए कि कृषि उत्तराखंड कृषि विविधीकरण योजना, तो 2001, ठीक है, आपको याद रखना है। राज्य सरकार के द्वारा जो किसानों के सम्मान के लिए जो एक किसान रत्न योजना आरंभ करी, किसान रत्न सम्मान दिए जाना का प्रारंभ किया, ये 2010 से दिया जा रहा है, ठीक है। 2010 से उत्तराखंड सरकार के द्वारा किसानों के सम्मान के लिए किसान रत्न सम्मान दिया जा रहा है 2010 से। पूछा जाए कि किसान रत्न सम्मान योजना कब से लागू की गई है, किसान सम्मान कब से दिया जा रहा है, 2010 से।
इसके अलावा जो उत्तराखंड पशुधन जो विकास बोर्ड है, पशुधन यानी कि पशुओं की जो है अच्छी नस्ल और पशुओं में जो दुधारू पशुओं को जो है अच्छे से जो है उनकी देखभाल, उनके लिए एक बोर्ड की स्थापना की गई है 2002 2002 2003 में किया गया, ठीक है 2002 2003 में। पशुधन विकास बोर्ड की स्थापना कब की गई है? 2002 2003 में, पशुओं की नस्ल में सुधारने के लिए, दुधारू पशुओं को उत्तम गुणवत्ता बनाए रखने के लिए, ठीक है। इसी के समय जो है नेशनल कैटल एंड जो है बफेलो ब्रीडिंग प्रोजेक्ट भी आरंभ किया गया था, यानी जो भैंसों से संबंधित जो प्रोग्राम था उसको भी आरंभ किया गया था 2002 2003 में ही, ठीक है। और इसी समय पशुधन विकास बोर्ड की भी स्थापना की गई है, ठीक है, 2002 2003 में। और इसके बाद अगर बात करें जो राज्य में प्रथम दुग्ध संघ था, प्रथम दुग्ध संघ की स्थापना कहाँ की गई है? प्रथम दुग्ध संघ की स्थापना राज्य में जो है उन्नीस सौ उनचास में की गई थी, स्वतंत्रता के बाद। ये हल्द्वानी नैनीताल में, यानी कि जो आपका हल्दूचौड़ वाला एरिया है, हल्दूचौड़ वाले क्षेत्र में, हल्दूचौड़ स्थान नामक स्थान पर इसको किया गया, हल्दूचौड़ में, हल्द्वानी नैनीताल में, ठीक है, उन्नीस सौ उनचास में की गई है प्रथम जो है दुग्ध संघ की स्थापना राज्य में, प्रथम दुग्ध संघ की स्थापना, ठीक है, उन्नीस सौ उनचास, आपको याद रखना, हल्द्वानी हल्दूचौड़ वाले क्षेत्र में नैनीताल। हल्दूचौड़ आए तब भी आपको टिक मारना है, हल्द्वानी नैनीताल आए तब भी टिक मारना है, उन्नीस सौ उनचास में याद रखना है, प्रथम जो है दुग्ध संघ, ठीक है। इसके बाद राज्य में जो है भेड़ और ऊन विकास बोर्ड की भी स्थापना की गई है, जो है कि ऊन की गुणवत्ता और भेड़ों के जो है नस्ल में सुधार के लिए ये 2004-2005 में शुरू की गई। 2004-2005 में जो है कि शुरू कर बोर्ड विकास बनाया गया था भेड़ों के लिए, भेड़ और ऊन विकास बोर्ड 2004-2005 में बनाया गया, ठीक है, आपको याद रखना है। और इसके साथ ही राज्य में जो है पाँच जो है अंगोरा, ये अंगोरा है, अंगोरा जो है एक बकरी की प्रजाति है अंगोरा। अंगोरा बकरी की जो है प्रजनन के लिए एक प्रक्षेप जो है यहाँ पर बना, प्रक्षेत्र बनाए गए हैं, जिसमें ग्वालदम चमोली को चुना गया है और जो है कि साथ में जो है कपड़धार जो है पौड़ी को चुना गया, कोपड़धार पौड़ी को, ये कोपड़ है, कोपड़धार, ठीक है, कोपड़धार, कोपड़धार पौड़ी को, कोपड़धार पौड़ी को चुना गया है। लमगड़ा जो है अल्मोड़ा में चुना गया है, लमगड़ा, साथ में ताड़ी खेत जो है अल्मोड़ा में चुना गया है, ठीक है। इसके अलावा चंपावत में भी ये स्थान चुना गया है, चंपावत में भी जो है पाँच, ये पाँच जगह हैं राज्य में। अगर पूछा जाए कि अंगोरा बकरी प्रजनन प्रक्षेप जो है राज्य में कितने स्थानों पर बनाया गया है, तो पाँच स्थानों पर बनाया गया है अंगोरा बकरी के लिए, ठीक है, प्रजनन के लिए पाँच, जिसमें जो है कि दो अल्मोड़ा में है, ताड़ी लमगड़ा और ताड़ी खेत, एक चमोली में है और एक पौड़ी में है और एक चंपावत में है, ठीक है। राज्य में प्रथम बार जो है 16 से लेकर के 21 अक्टूबर 2013 के बीच में सिल्क मार्क एक्सपो योजना शुरू का आयोजन किया गया था, मार्क एक्सपो योजना, ठीक है। सिल्क से, सिल्क का मतलब होगा तो सीधे रेशम से संबंधित है सिल्क, तो आपको पता होना सिल्क रूट भी आपने प्राचीन भारत में पढ़ा होगा सिल्क रूट। तो ये पहली बार राज्य में जो है अगर बोलें सिल्क एक्सपो योजना कब, सिल्क एक्सपो का आयोजन कब किया गया, तो 16 से 21 अक्टूबर दो हज़ार में 2013 में सिल्क मार्क एक्सपो का आयोजन किया गया, ठीक है। और ये रेशम उद्योग को बढ़ावा देने के लिए था, रेशम की गुणवत्ता सुधारने के लिए और रेशम उत्पादन के लिए, ठीक है। इसको शुरू करा गया था कब? 2013 में, सिल्क एक्सपो, आपको याद रखना है। सिंचाई हेतु जो है निःशुल्क बोरिंग योजना शुरू करी गई थी। कृषि सुधार, कृषि में जो है सिंचाई की समस्या को दूर करने के लिए हर जगह नहरें नहीं है, तो इसीलिए जो है सरकार द्वारा निःशुल्क बोरिंग योजना शुरू करी गई करी गई ये उन्नीस सौ पिचासी में भारत सरकार के द्वारा ये चलाई गई थी और इसको केंद्र राज्य सरकार ने भी क्रियान्वित करा है। उन्नीस सौ पचानवे में जो निःशुल्क बोरिंग, उन्नीस सौ पिचासी में, उन्नीस सौ पिचासी में जो निःशुल्क बोरिंग योजना शुरू करी गई, ठीक है, भारत सरकार के द्वारा, और राज्य सरकार ने भी इसको लागू किया है। इसके बाद अगर बात करें ऊपरी गंगा नहर का निर्माण कब किया गया? ऊपरी गंगा नहर का निर्माण अठारह सौ बयालीस में किया गया था, अठारह सौ बयालीस में शुरू हुआ था और अठारह सौ चौवन में ये पूरी तरह से बन करके पूरी तरह बन के तैयार हो गया था, ठीक है। ऊपरी गंगा नहर कब बनी थी? अठारह सौ बयालीस में शुरू हुआ निर्माण कार्य और अठारह सौ चौवन में बना था और डलहौजी के द्वारा जो इसका उद्घाटन किया गया। उस समय जो है कि भारत का जो वॉइस राय था वो डलहौजी था, डलहौजी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया 1942 और 1948, गवर्नर जनरल था डलहौजी, ठीक है। या वाइस राय या गवर्नर जनरल एक ही पद है, कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, क्योंकि अठारह सौ अड़तालीस अठारह सौ सत्तावन के बाद जो है कि गवर्नर को वाइस राय कहा जाने लगा था, बस इतना सा ही अंतर है, ठीक है। ये उन्नीस सौ, माफ़ कीजिएगा, ये अठारह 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 सौ बयालीस से अठारह सौ पैंतालीस चौवन के बीच में ऊपरी गंगा नहर, ठीक है। ऊपरी गंगा नहर का आधुनिकीकरण किया गया था उन्नीस सौ तिरासी में, आपको याद रखना है। अगर पूछा जाए ऊपरी गंगा नहर का आधुनिकीकरण कब किया गया तो उन्नीस सौ तिरासी में किया गया। उत्तराखंड विद्युत निगम की स्थापना कब की गई? उत्तराखंड विद्युत निगम की स्थापना एक अप्रैल 2001 में की गई थी। उत्तराखंड विद्युत निगम की स्थापना एक अप्रैल 2001 में। उत्तराखंड विद्युत निगम, आपको याद रखना है, विद्युत निगम की बात हो रही है, उत्तराखंड एक अप्रैल 2001 में, राज्य की स्वतंत्रता के तुरंत, जब राज्य का गठन हुआ था उसके तुरंत बाद, ठीक है। उसके बाद आता है यहाँ पर टिहरी हाइड्रो कॉरपोरेशन की स्थापना। टिहरी में जो भी निर्माण कार्य होते हैं और जो वहाँ पर बिजली का उत्पादन किया है वो टिहरी हाइड्रो डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के द्वारा किया जाता है। इसकी स्थापना की थी बारह जुलाई उन्नीस सौ अट्ठासी में। बारह जुलाई उन्नीस सौ अट्ठासी में टिहरी हाइड्रो डेवलपमेंट कॉरपोरेशन की स्थापना की गई। पूछा जाए टिहरी हाइड्रो कॉरपोरेशन की स्थापना कब की गई है तो बारह जुलाई उन्नीस सौ अट्ठासी में, आपको याद रखना। और उत्तराखंड विद्युत निगम की स्थापना कब की गई? एक अप्रैल 2001 में उत्तराखंड विद्युत निगम की स्थापना की गई एक अप्रैल 2001 में, ठीक है, आपको याद रखना है। इसके बाद अगर बात करें Uttarakhand power transmission corporation of Uttarakhand की स्थापना, Uttarakhand power corporation of Uttarakhand limited जो है इसकी स्थापना कब की गई है? एक जून 2004 में की गई। इसको जो है पिटकुल भी कहा जाता है, ठीक है, पिटकुल, संक्षेप में जो है पिटकुल कहा जाता है इसको, पिटकुल।
पिटकुल की स्थापना कब की गई? एक जून 2004 में की गई। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? देहरादून में है, देहरादून में, ठीक है। कहाँ पर है? देहरादून में है इसका मुख्यालय। आपको पता होना चाहिए पिटकुल का मुख्यालय देहरादून में है और एक जून 2004 में इसकी स्थापना की गई है, ठीक है। इसके अलावा उत्तराखंड पावर कॉरपोरेशन लिमिटेड की स्थापना, उत्तराखंड पावर कॉरपोरेशन लिमिटेड की स्थापना जिसको यूपीसीएल कहा जाता है, यूपीसीएल, यूपीसीएल की स्थापना 12 फरवरी 2001 में की गई है, 12 फरवरी 2001 में। और ये यूपीसीएल का जो एक्ट था वो था 1956 का एक्ट था, 1956 भारत सरकार के तहत जो 1956 एक्ट था, 1956 का, ठीक है, 1956 का एक्ट था। कौन सा? यूपीसीएल का एक्ट। इसकी स्थापना कब की? यूपीसीएल की 12 फरवरी 2001 में की गई है। उत्तराखंड renewable energy development agency जिसको उरेडा कहा जाता है, उरेडा, उरेडा भी इसको कहा जाता है। उरेडा की स्थापना, उरेडा की स्थापना कब की गई है? जुलाई 2001 में की गई है। उत्तराखंड रिन्यूएबल, रिन्यूएबल यानी कि जो सोलर ऊर्जा से संबंधित है, सोलर ऊर्जा, ठीक है, सोलर ऊर्जा जो संबंधित है सोलर से, वो यहाँ पर इस उसकी बात होगी। रिन्यूएबल वही है, एनर्जी डेवलपमेंट की बात हो रही है, रिन्यूएबल जिसको मतलब दोबारा से जनरेट किया जा सकता है, वो क्या है? सोलर, सोलर ऊर्जा है, ठीक है। सोलर ऊर्जा रिन्यूएबल उरेडा की स्थापना कब की गई है उत्तराखंड में? उत्तराखंड में जो है जुलाई 2001 में उरेडा की स्थापना, आपको याद रखना है उरेडा। ग्यारहवें वित्त आयोग ने जो है 2 मई 2001 को जो है उत्तराखंड में जो है विशेष राज्य का दर्जा देने की घोषणा करी गई थी। वह करी गई थी 1 अप्रैल 2001 को ये लागू किया गया था, ठीक है। पूछा जाए कि उत्तराखंड को विशेष राज्य का दर्जा किसके द्वारा दिया गया? ग्यारहवें वित्त आयोग के द्वारा। कब दिया गया था? ये दिया गया था आपको एक दो मई 2001 को दिया गया था। और लेकिन इसको लागू कब किया गया था उत्तराखंड सरकार के द्वारा? पहले इसको लागू किया कर दिया गया था 1 अप्रैल 2001 से इसको लागू कर दिया गया था। और इस तरह उत्तराखंड जो है विशेष राज्य का दर्जा पाने वाला जो होता है वो राज्य यहाँ पर ग्यारहवां राज्य बना था। और विशेष राज्य का दर्जा किसे दिया जाता है? जो कि पहाड़ी क्षेत्र हों, पहाड़ी क्षेत्र यहाँ पर हों, और साथ में जो है कि वो सामरिक दृष्टि से जो है कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा को छूता हो, सामरिक दृष्टि से अंतर्राष्ट्रीय सीमा को छूता हो, साथ में जो है कि पहाड़, पहाड़ी एरिया हो, दुर, दुर्जन, दुर्, जो कि दूरस्थ क्षेत्र हों, बीहड़ क्षेत्र हों, तो उनको दिया जाता है विशेष राज्य का दर्जा। इसमें और भी चीज़ें शामिल होती हैं, लेकिन मुख्य तौर से यही है कि वो सामरिक दृष्टि वाला राज्य हो, यानी कि जो भी अंतर्राष्ट्रीय सीमा को वो छूता हो। अगर बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय सीमा को छूता हो, जैसे सामरिक दृष्टि से उत्तराखंड का चीन के साथ बॉर्डर लगता है तो बहुत ही ज़्यादा इसका महत्व है। साथ में हिमालयी राज्य हो, पर्वतीय और बीहड़ क्षेत्र हो, ठीक है।
इसके अलावा जो विशेष राज्य का दर्जा जो पाने वाले जो अन्य जानकारी हम आपको यहाँ पर देना चाह रहे हैं थोड़ा सा, असम, मेघालय और जम्मू कश्मीर को उन्नीस सौ उनहत्तर में मिला था विशेष राज्य का दर्जा। पूछा जाए कि असम को विशेष राज्य का दर्जा कब मिला? उन्नीस सौ उनहत्तर। नागालैंड को विशेष राज्य का दर्जा उन्नीस सौ उनहत्तर में, जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा उन्नीस सौ उनहत्तर में और हिमाचल प्रदेश को जो है विशेष राज्य का दर्जा उन्नीस सौ इकहत्तर में मिला था। मणिपुर को विशेष राज्य का दर्जा उन्नीस सौ बहत्तर में, मेघालय को विशेष राज्य का दर्जा उन्नीस सौ बहत्तर में, त्रिपुरा को भी विशेष राज्य का दर्जा उन्नीस सौ बहत्तर में दिया गया था, ठीक है। और इसके अलावा जो है कि अगर बात करें सिक्किम को, सिक्किम को विशेष राज्य का दर्जा उन्नीस सौ पचहत्तर में, मिजोरम को विशेष राज्य का दर्जा उन्नीस सौ पचहत्तर में और अरुणाचल प्रदेश को भी उन्नीस सौ पचहत्तर में ही विशेष राज्य का दर्जा। अरुणाचल उन्नीस सौ पचहत्तर, मिजोरम उन्नीस सौ पचहत्तर, सिक्किम उन्नीस सौ पचहत्तर विशेष राज्य पाने वाले हैं। मणिपुर, मेघालय, त्रिपुरा जो है विशेष राज्य पाने वाले उन्नीस सौ बहत्तर हैं। हिमाचल केवल उन्नीस सौ इकहत्तर में, केवल सिंगल राज्य है उन्नीस सौ इकहत्तर में हिमाचल। और उन्नीस सौ उनहत्तर में जो है असम है, नागालैंड है और जम्मू कश्मीर है, ठीक है, आपको याद रख। जबकि उत्तराखंड को कब मिला था? दो मई 2001 में। और लागू कब से किया गया था उत्तराखंड सरकार के द्वारा? उससे पहले, उसको मिलने से पहले लागू कर दिया गया था विशेष राज्य का दर्जा 2001 में लागू कर दिया गया था। वित्त आयोग कौन सा था उत्तराखंड के समय जब विशेष राज्य का दर्जा मिला था? तो ग्यारहवां वित्त आयोग था, ठीक है। ये इतनी जानकारी यहाँ पर काफ़ी है। आप अब बढ़ते हैं आगे। तो दोस्तों यहाँ पर अब आ रहा है कि उत्तराखंड में जो वैट कब लागू किया गया था, यानी कि जो है वैट, वैल्यू एडेड टैक्स जिसको बोला जाता है, वैल्यू एडेड टैक्स वैट जो है कि वो लागू किया गया था एक अप्रैल 2005 में। और जीएसटी कब लागू किया गया उत्तराखंड राज्य में? उत्तराखंड राज्य में एक जुलाई 2017 को बाईसवां राज्य बना था, माफ़ कीजिएगा, एक जुलाई 2017 में जो है उत्तराखंड जो है बाईसवां राज्य बना था जीएसटी लागू करने वाला। पूछा जाए उत्तराखंड जो है कि कौन सा राज्य है जीएसटी को लागू करने वाला, तो बाईसवां राज्य है, बाईसवें नंबर का राज्य। उत्तराखंड में जीएसटी कब लागू की गई? वह लागू की गई थी एक जुलाई 2017 में। और उत्तराखंड में वैट कब लागू किया गया? वैट लागू किया था अप्रैल, एक अप्रैल 2005 में, ठीक है, 2005 में किया गया एक अप्रैल वैट। इसके साथ जो है जीएसटी को विधानसभा में कब पास किया गया उत्तराखंड सरकार के द्वारा? तो 2 मई 2017 को जो है विधानसभा में पास किया गया, 2 मई 2017 को जो है पास किया गया है विधानसभा में, ठीक है, जीएसटी बिल पास किया गया उत्तराखंड की विधानसभा में। और राज्य में जो है आरबीआई की जो है शाखा खुली है, आरबीआई जो है भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के ने अपनी शाखा खोली है और इसकी शाखा जो है 30 जून 2006 में खुली थी, ठीक है, 30 जून 2006 में देहरादून में आरबीआई की शाखा खुली। अगर इससे पहले भी प्रश्न पूछा गया है कि आरबीआई की शाखा जो है उत्तराखंड में देहरादून में कब खुली गई, 2006 में खुली गई है, 30 जून 2006 में खोली गई है और देहरादून में इसकी स्थापना की गई है, ठीक है। उत्तराखंड में जो है सहकारी समिति अधिनियम कब पास किया गया? सहकारी समिति अधिनियम की बात हो रही है, सहकारी अधिनियम समिति, सहकारी समिति अधिनियम 2003 में पास किया गया उत्तराखंड में। उत्तराखंड में जो है सहकारी समिति अधिनियम की बात हो रही है, सहकारी समिति अधिनियम जिसमें जो है प्राइवेट निजी क्षेत्र और जो है सर, सरकार के क्षेत्रों के जो भागीदारी होती है उस अधिनियम को 2003 में पास किया गया, ठीक है, 2003 में।
इसके अलावा बात करें राज्य में जो है सहभागिता योजना की बात हो रही है। अब सहभागिता की बात हो रही है, इससे पहले सहकारिता समिति 2003 में सहभागिता योजना शुरू की गई थी 1 मई 2005 में। 1 मई 2005 में सहभागिता योजना शुरू करी गई थी। और सहकारिता योजना कब शुरू करी कर, कर अधिनियम कब था? सहकारिता सहकारिता समिति अधिनियम 2003 में। और सहभागिता और सहकारी सहभागिता की बात हो रही है, सहकारी सहभागिता, ठीक है। आ, या कंफ्यूज नहीं होना आपको, ये समिति है और ये सहभागिता है, दोनों सह, सहकारिता हैं होने को, लेकिन ये यहाँ पर ये समिति है 2003 में और सहभागिता योजना है 2005 में, 1 मई 2005 में। उत्तराखंड में जो है कि औद्योगिक नीति लागू की गई उत्तराखंड सरकार के द्वारा, ये जुलाई में करी गई थी, जुलाई में 2001 में नई एक औद्योगिक नीति लागू की जब उत्तराखंड राज्य बना था आठ, जो आठ जुलाई 2001 में। और नई औद्योगिक नीति फिर से शुरू करी सरकार के द्वारा, उसको जो है कि कुछ उसमें बदलाव किए और नई औद्योगिक नीति जब लागू करी वो थी 26 मार्च 2003 में। पूछा जाए नई औद्योगिक नीति उत्तराखंड सरकार द्वारा कब लागू की, 26 मार्च 2003 में। और उत्तराखंड सरकार द्वारा औद्योगिक नीति अगर पूछा जाए, केवल औद्योगिक नीति अगर पूछा जाए तो 2001 में। अगर ऑप्शन में 2001 ना हो, 2003 हो, औद्योगिक नीति पूछने के बाद भी 2001 ना हो, 2003 ऑप्शन में हो तो 2003 आप ऑप्शन टिक करेंगे, क्योंकि यहाँ पर केवल औद्योगिक नीति की अगर बात करिए, अगर नया और पुराना अगर पूछा, नई औद्योगिक नीति पूछा जाए तब 2003, और केवल औद्योगिक नीति पूछा जाए तो 2001 में, अगर 2001 ऑप्शन में ना हो तो 2003 आपको टिक मारना है, ठीक है। अगर आगे बात करें तो पर्वतीय क्षेत्रों के लिए जो विशेष एकीकृत जो है औद्योगिक प्रोत्साहन नीति लागू करी गई थी, पर्वतीय क्षेत्रों के विकास के लिए, पलायन को कम करने के लिए जो है सरकार के, राज्य सरकार के द्वारा जो है विशेष एकीकृत जो है औद्योगिक नीति लागू करी गई थी, वह एक अप्रैल 2008 से लेकर के 31 मार्च 2018 तक ये नीति लागू की गई थी। अगर पूछा जाए पर्वतीय क्षेत्रों में विशेष एकीकृत औद्योगिक प्रोत्साहन की नीति कब लागू की गई थी, तो एक अप्रैल 2008 से 31 मार्च 2018 तक, ठीक है, एक अप्रैल 2008 से 18 तक, यानी 10 वर्ष के लिए, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें उत्तराखंड जो है विकास की, विकास को जो है गति देने के लिए एक्शन प्लान बनाया, एक प्लान बनाया था विकास, औद्योगिक विकास को गति देने के लिए एक प्लान बनाया था, और उस प्लान को जो है 2020 तक जो है विजन तैयार करने के लिए कहा गया है। 2020 यानी अभी जो है दो, ट्वेंटी ट्वेंटी चला है, 2020 यहाँ पर चला है, तो इस समय जो है कि एक औद्योगिक विकास को जो है नई गति देने के लिए एक प्लान तैयार करना किया जा रहा है, ठीक है, प्लान तैयार किया जा रहा है। जो भी प्लान में डिटेल होंगी हम आगे आपको इसमें बताएंगे जब ये प्लान आएगा, ठीक है। 2020 में प्लान तैयार किया जा रहा है 2020 तक, ठीक है। और अगर बात करें अक्टूबर 2007 में जो है सिल्क पार्क देहरादून में निर्मित किया गया। सिल्क पार्क पूछा जाए कि देहरादून सिल्क पार्क की स्थापना कब की है, अक्टूबर 2007 में। पूछा जाए सिल्क पार्क कहाँ पर स्थित है, देहरादून में सिल्क पार्क स्थित है। सिल्क पार्क की स्थापना 2007 में अक्टूबर में की गई है, ठीक है, आपको याद रखना है। इसके साथ जो है अन्य अब कुछ योजनाएं यहाँ पर आती हैं, जिसमें जो है कि हमने आरक्षण से संबंधित भी जो प्रतिशत पूछा गया, कभी बार, बहुत बार एग्जामों में पूछा गया है कि जो है कि आपको इस के लिए जो है प्रतिशत आपको बताना है कि कितना प्रतिशत इसको दिया गया है। आरक्षण राज्य क्षेत्र में सरकारी सेवाओं में अनुसूचित जाति के लिए, ये एससी की बात हो रही है, एससी के लिए उन्नीस प्रतिशत है और एसटी अनुसूचित जनजाति एसटी के लिए जो है चार प्रतिशत आरक्षण है राज्य में। अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि जो ओबीसी का क्षेत्र होता है, ओबीसी के लिए जो है चौदह प्रतिशत है, ठीक है, ओबीसी के लिए चौदह प्रतिशत है। एससी अनुसूचित जा, अनुसूचित जनजाति एसटी के लिए जो है कि शेड्यूल्ड ट्राइब चार प्रतिशत और अनुसूचित जाति के लिए एससी के लिए उन्नीस प्रतिशत है। राज्य के जो भूतपूर्व सैनिक हैं उनको पाँच प्रतिशत आरक्षण दिया जाता है। राज्य के खिलाड़ियों को चार प्रतिशत आरक्षण दिया जाता है। राज्य के जो विकलांग हैं वो तीन प्रतिशत है। अभी इसमें संशोधित किया जा रहा है, तीन प्रतिशत यहाँ पर दिया गया है राज्य के विकलांगों को, और साथ में स्वतंत्रता सेनानियों को दो प्रतिशत किए दिया गया है और इसमें भी संशोधित करने की बात चल रही है। साथ में जो है राज्य में आंदोलन, राज्य के आंदोलनकारियों को दस प्रतिशत आरक्षण दिया जाता है और राज्य में महिलाओं को तीस प्रतिशत आरक्षण दिया जाता है। इसके साथ जो है अभी और एक आरक्षण यहाँ पर लागू हो रहा है अनाथों के लिए। अनाथों को भी आरक्षण देने की जो है बात की जा रही है, उसके लिए भी जो है कि सरकार के द्वारा जो है एक शासनादेश जारी किया गया है। अनाथों को भी जहाँ पर पाँच प्रतिशत आरक्षण की बात हो रही है, ठीक है, पाँच प्रतिशत आरक्षण अनाथों के लिए भी हो रही है, बात हो रही है। अभी पूरी तरह ये इसमें विचार चल रहा है, शायद ये लागू भी हो जाएगा। और इसके अलावा अगर हम बात करें आगे तो जो सेवा का अधिकार अधिनियम है, सेवा का अधिकार अधिनियम, सेवा के तहत जो है कि इसमें जो है राज्य में जो है दस सेवाओं को शामिल किया गया है, ठीक है। सेवा के अधिकार के तहत राज्य में दस सेवाओं को शामिल किया है और यह कानून जो है चार अक्टूबर 2011 में बनाया गया था, ठीक है, चार अक्टूबर, यानी कि जिसको सूचना का अधिकार बोलते हैं, सेवा में जो है अधिकार, यानी कि आपको सेवा करने का अधिकार है या आपको नौकरी पाने का अधिकार है, तो ये इसके लिए जो सेवा का अधिकार जो है कब, सेवा के अधिकार के तहत दस सेवाओं को, दस क्षेत्रों को शामिल किया गया है, दस क्षेत्रों को। 2011 में जो है सेवा का अधिकार यहाँ पर ये समिति बना, मतलब ये एक्ट बनाया गया था 2011 में, 2011 में, ठीक है। और ये कब बना था, कानून कब बना था, ये चार अक्टूबर 2011 में बना था, ठीक है, चार अक्टूबर 2011 में इसको कानून बनाया गया था, विधानसभा से जो पास कर दिया गया था, एक एक्ट बन गया था, लेकिन ये 2001 में, 2011 में आया था, ठीक है। सेवा का अधिकार आपको याद रखना है। साथ में जो है राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन जो है जुलाई 2011 में किया गया, राज्य का मानवाधिकार आयोग का स्थापना जो है 2011 में और इसका मुख्यालय देहरादून में है। राज्य का सूचना आयोग, राज्य का सूचना आयोग का गठन भी जो है वह तीन अक्टूबर 2005 में किया गया है, सूचना आयोग, ठीक है। सूचना आयोग के तहत आरटीआई भी आप दाखिल कर सकते हैं, करते हैं। और तीन अक्टूबर 2005 में, तीन अक्टूबर 2005 में सूचना आयोग, राज्य का सूचना आयोग किया गया तीन अक्टूबर 2005 में। और राज्य का मानवाधिकार आयोग जुलाई 2011 में, मानवाधिकार जुलाई 2011 में, ठीक है। इन दोनों का मुख्यालय देहरादून में है, सूचना आयोग का भी मानवाधिकार का भी। अब राज्य में जो है वन पंचायतों का गठन किया गया था 1931 में प्रथम बार, और प्रथम कानून भी जो है 1931 में ही था, कुमाऊं क्षेत्र के लिए ये बनाया गया था उस समय, ठीक है, क्योंकि उस समय गढ़वाल मंडल नहीं था, टिहरी रियासत थी और पूरा कुमाऊं क्षेत्र के नाम से जाना जाता था, तो इसीलिए जो है कुमाऊं क्षेत्र के लिए जो है कि बनाया गया था 1931 में वन पंचायतों का गठन किया गया। रा, राज्य में पहली बार वन पंचायतों का गठन कब किया गया? 1931 में किया गया, आपको याद रखना है। अब अन्य योजनाओं से संबंधित कुछ चीज़ें आ रही हैं दोस्तों, जो भी मानव संसाधन विकास मंत्रालय और राज्य सरकार के द्वारा जो भी चलाई जा रही है। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद एजुकेशन फाउंडेशन की योजना कब शुरू की? 2011, 2000, 2012, 2013 में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद एजुकेशन, अन्य पिछले जो भी मतलब वंचित वर्ग हैं उनके लिए ये योजना चलाई गई है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद एजुकेशन फाउंडेशन योजना, ठीक है, आपको याद रखना 2012-13 में चलाई गई है। समेकित जो है विकास बाल विकास, जो समेकित जो है बाल विकास कार्यक्रम, यानी कि सभी बच्चों को लेकर के जो चलना है समेकित बाल विकास योजना कार्यक्रम, ये 1975 में चलाया गया था केंद्र सरकार के द्वारा। ये केंद्र सरकार के द्वारा प्रायोजित कार्यक्रम है। कौन सा? समेकित बाल विकास कार्यक्रम 1975 में। पूछा जाए समेकित बाल विकास योजना कब शुरू, कब लागू की गई है, कब से चलाई जा रही है? 1975 से चलाई जा रही है। किसकी योजना है? ये केंद्र सरकार की योजना है, ठीक है। जननी सुरक्षा योजना जो है अप्रैल 2005 से शुरू की गई। जननी सुरक्षा योजना कब शुरू की गई राज्य सरकार द्वारा? 2005 में अप्रैल से, अप्रैल 2005 में जननी सुरक्षा योजना शुरू की गई है। वंदे मातरम योजना जो है 9 फरवरी 2004 से शुरू करी गई है। वंदे मातरम योजना के तहत जो है गर्भवती महिलाओं को निःशुल्क चिकित्सा उपचार दिया जाता है, चिकित्सा सहायता दी जाती है वंदे मातरम योजना के तहत। पूछा जाए किस योजना के तहत जो है महिला, गर्भवती महिलाओं को निःशुल्क चिकित्सा मुहैया कराई जाती है, तो वंदे मातरम योजना के तहत। शुरू कब से हुई है? 9 फरवरी 2004 में ये योजना शुरू करी गई है। इसके अलावा जो है किशोरी सशक्तिकरण योजना है, किशोरियों की जो है मतलब विकास के लिए जो भी योजना चलाई जा रही है, किशोरी शक्ति योजना, ये 2001 और 2002, 2000 और 2001 के बीच में चलाई गई, ठीक है, 2000 और 2001 के बीच में। ये योजना जो है 18 से 18 वर्ष तक, यानी कि 11 से लेकर के 18 वर्ष तक की बालिकाओं के लिए। याद रखना कि अगर पूछा जाए कि किशोरी शक्ति योजना जो है कितने से कितने वर्ष की लड़कियों के लिए है, तो आपको याद रखना कि 11 से लेकर के 18 वर्ष की लड़कियों के लिए ये योजना है किशोरी शक्ति योजना। कब शुरू की? 2001 और 2000 में, 2000 और 2001 में, ठीक है, 2000 और 2001 में शुरू की गई किशोरी शक्ति योजना। कितने से कितने वर्ष की लड़कियों के लिए है ये योजना? 11 से लेकर के 18 वर्ष की बालिकाओं के लिए है, ठीक है, आपको याद रखना है। टेक होम राशन की योजना शुरू की गई है 2001-2002 में टेक होम राशन योजना शुरू करी गई थी और ये राष्ट्रीय पोषण के तहत शुरू की गई। पूछा जाए कि टेक होम योजना किसके तहत शुरू करी करी गई है, तो राष्ट्रीय पोषण के तहत शुरू करी गई। या पूछा जाए राष्ट्रीय पोषण के तहत कौन सी योजना शुरू करी गई है, टेक होम योजना शुरू करी गई है, ठीक है, टेक होम राशन योजना कब शुरू की? 2001-2002 में शुरू करी गई। स्व ये स्वशक्ति योजना जनवरी 2002 में शुरू करी गई है। स्वशक्ति यानी कि अपनी शक्ति को पहचानने की योजना जो शुरू करी गई जनवरी 2002 में शुरू करी गई है स्वशक्ति योजना। स्वयं सिद्धा योजना कब शुरू करी गई करी गई है? स्वयं सिद्धा योजना दोस्तों ये शुरू करी गई 2002 और 2003 में। ये स्वयं सहायता समूह के लिए ये योजना दी गई है। पूछा जाए कि स्वयं सहायता समूह से संबंधित कौन सी योजना है तो स्वयं सिद्धा योजना स्वयं सहायता समूह से संबंधित योजना है। कब शुरू की गई है? 2002-2003 में शुरू करी गई है। स्वधार योजना की बात करें, स्वधार योजना 2001-2002 में शुरू करी गई है और ये आवास, खानपान और स्वास्थ्य से संबंधित योजना है। पूछा जाए आवास, स्वास्थ्य और खानपान से संबंधित कौन सी योजना है तो स्वधार योजना है। कब शुरू की गई है? 2001-2002 में। आवास, खानपान, स्वास्थ्य से संबंधित योजना स्वधार योजना है। या पूछा जाए कि स्वधार योजना किससे संबंधित है तो स्वधार योजना आवास, खानपान और स्वास्थ्य से संबंधित है। स्वयं सिद्धा योजना स्वयं सहायता समूह से संबंधित है, ठीक है। अब बात करते हैं इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मातृत्व सहयोग योजना की। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मातृत्व सहयोग योजना 19 नवंबर 2010 से शुरू करी गई है। कब से शुरू करी गई है? इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मातृत्व सहयोग योजना नवंबर 19 नवंबर 2010 से शुरू करी गई, ठीक है। सबला योजना, सबला योजना भी 19 नवंबर 2010 से शुरू करी गई है। सबला योजना और इंदिरा गांधी मातृत्व सहयोग योजना दोनों ही 19 नवंबर 2010 से शुरू करी गई हैं। और ये जो है सबला योजना जो है वो 11 से लेकर के 18 वर्ष की महिलाओं के लिए है और साथ में जो बालिका स्कूल जाने में असमर्थित हैं उनको जो है पढ़ाई के क्षेत्र में आगे बढ़ाना, यानी कि उनको जो है शिक्षा शिक्षित करना। जो लड़कियाँ स्कूल नहीं जा पा रही हैं, जो बालिकाएँ किसी कारणवश स्कूल नहीं जा पाती हैं, उसके लिए सबला योजना 19 नवंबर 2010 में शुरू करा गया है। और ये योजना 11 से लेकर के 18 वर्ष की बालिकाओं के लिए है, जिसमें जो बालिकाएँ स्कूल नहीं जा पा रही हैं उनको शिक्षित करने के लिए। पूछा जाए कि 18 से लेकर के 12 वर्ष की, अठारह बारह, ग्यारह से लेकर के 18 वर्ष की, ग्यारह से लेकर के 18 वर्ष की जो है बालिकाओं के लिए शिक्षा की जो है कौन सी योजना चलाई जा रही है, प्रशिक्षण जो स्कूल जाने में असमर्थ हैं, तो सबला योजना। और सबला योजना कब? 19 नवंबर 2010 में शुरू करी गई है। मोनाल परियोजना आती है। मोनाल परियोजना भी जो है 11 से लेकर के 18 वर्ष की बालिकाओं के लिए है। और ये जो है कि जो भी बालिकाएँ हैं उनके जो जीवन कौशल के निर्माण के लिए, एक बेहतर जीवन प्रदान करने के लिए मोनाल परियोजना शुरू करी गई है। वो 11 से लेकर के 18 वर्ष की जो बालिकाएँ हैं उनके लिए है। 11 से 18 वर्ष की बालिकाओं के लिए मोनाल परियोजना शुरू करी गई है, उनके कौशल, उनके जो है कौशल विकास के लिए, ठीक है, उनमें जो है शारीरिक क्षमता और अन्य उनके विकास, समेकित विकास करने के लिए, ठीक है, उनमें। और महिला सशक्तिकरण योजना वर्ष कब घोषित किया गया है? महिला सशक्तिकरण योजना वर्ष जो है सरकार, उत्तराखंड सरकार के द्वारा 2006-2007 को। पूछा जाए कि वर्ष 2006-2007 को कौन से वर्ष के रूप में मनाया गया, तो ये आपको मनाया गया है महिला सशक्तिकरण वर्ष के रूप में। पूछा जाए महिला सशक्तिकरण वर्ष उत्तराखंड सरकार द्वारा कब मनाया गया है, तो दो हज़ार दो, दो हज़ार छः, दो हज़ार सात को, ठीक है, आपको याद रखना है। दहेज विरोध अधिनियम एक्ट कब का है? दहेज विरोधी अधिनियम एक्ट उन्नीस सौ छियासठ का है दहेज विरोधी एक्ट, ठीक है। उन्नीस सौ इकसठ का है, माफ़ कीजिएगा, उन्नीस सौ इकसठ का है दहेज दहेज निषेध अधिनियम, यानी दहेज अगर कोई लेता है तो उस पर कार्रवाई की करी जाएगी, तो ये है उन्नीस सौ इकसठ का, और लेकिन इसको संशोधित किया गया उन्नीस सौ छियासी में। उन्नीस सौ छियासी में जो है इसको संशोधित किया गया, उन्नीस सौ छियासी में इसको संशोधित किया गया है, और एक्ट है दहेज निषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ का एक्ट है, ठीक है, उन्नीस सौ इकसठ का एक्ट है, आपको याद रखना है। समान पारिश्रमिक अधिनियम, यानी कि अगर एक कार्य कोई आदमी, दोनों, दो आदमी हैं, एक ही कार्य को कर रहे हैं और लेकिन दोनों का जो है जो पारिश्रमिक है, जो भी वेतन उनको दिया, जो मजदूरी जो उनको दी जाती है वो अलग अलग है, तो उसको जो है कि समान करने के लिए वो अधिनियम है आपका उन्नीस सौ छिहत्तर का। समान पारिश्रमिक एक्ट, यानी कि समान मजदूरी का जो एक्ट है वो है उन्नीस सौ छिहत्तर का। एक ही कार्य को करने पर समान जो मजदूरी दी जाएगी, जो वेतन दिया जाएगा वो उन्नीस सौ छिहत्तर का एक्ट है, ठीक है। सती निषेध अधिनियम जो है एक्ट जब है उन्नीस सौ सत्तासी का है। सती निषेध एक्ट कब का है? उन्नीस सौ सत्तासी का है, ठीक है, आपको याद रखना उन्नीस सौ सत्तासी का सती एक्ट की बात हो रही है, सती निषेध एक्ट, ठीक है। प्रसूति प्रसुविधा एक्ट जो है वो उन्नीस सौ इकसठ का एक्ट है, यानी प्रसूत प्रसूति के समय जो है गर्भवती महिला को जो है सारी सेवाएँ मुहैया कराई जानी, स्वास्थ्य की और चिकित्सा की जितनी भी जो है बेहतर जो जच्चा बच्चा के जो है कि विकास के लिए जो भी योजना है वो प्रसूति सुविधा योजना अधिनियम जो है उन्नीस सौ इकसठ का है, ठीक है। वैश्यावृत्ति निवारण अधिनियम जो है उन्नीस सौ छप्पन का है, उन्नीस सौ छप्पन का है वैश्यावृत्ति निवारण अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन का, ठीक है, उन्नीस सौ छप्पन का है वैश्यावृत्ति जो है निवारण अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन का है। इसके बाद जो है कुछ अन्य योजनाएँ आपातकाल संबंधित हैं। राज्य में जो है आपातकालीन योजना कब संचालित की गई थी? वो पंद्रह मई जो है दो हज़ार आठ में आपातकालीन सेवा शुरू करी गई थी राज्य सरकार के द्वारा, पंद्रह मई दो हज़ार आठ में आपातकाल सेवा। और राज्य में दो हज़ार आठ, राज्य में जो है एक सौ आठ को, एक सौ आठ को जो है के लिए जो है एक डोली सेवा का आरंभ किया गया था। एक सौ आठ की जो एक सौ आठ की सुविधा है उसको बेहतर बनाने के लिए, क्योंकि दूर दराज उत्तराखंड पहाड़ी क्षेत्र है, दूर दराज के लोग हर जगह सड़क नहीं है, तो इसके लिए डोली योजना आरंभ की गई थी। वह सत्रह अप्रैल दो हज़ार बारह में की गई थी, ठीक है। कब करी गई थी? सत्रह अप्रैल दो हज़ार बारह में। बोला पूछा जाए कि अगर डोली योजना कब शुरू करी गई है, डोली सेवा योजना, डोली सेवा योजना जो है सत्रह अप्रैल दो हज़ार बारह में करी गई है। और डोली सेवा योजना किससे संबंधित है? तो एक सौ आठ को बेहतर सेवा बनाने के लिए, एक सौ आठ की बेहतर सेवा के लिए बनाई गई है डोली सेवा योजना, ठीक है। इसके अलावा राज्य में जो है मादक पदार्थों की बिक्री पर रोक लगाई गई है। राज्य में मादक पदार्थों की बिक्री पर रोक जो है एक जनवरी दो हज़ार तेरह से लगाई गई है। एक जनवरी दो हज़ार तेरह से राज्य में मादक पदार्थों की बिक्री पर रोक लगाई गई है, ठीक है। एक जनवरी दो हज़ार तेरह से मादक पदार्थों पर रोक लगाई गई है। विकलांगों के लिए जो है राज्य पेंशन योजना, राज्य पेंशन, राज्य सरकार द्वारा जो है पेंशन दी जाती है प्रति माह जो है कि इसको कुछ सम, कुछ जो है कि आर्थिक सहायता इनको दी जाती है, वो एक अप्रैल दो हज़ार बारह से शुरू करी गई है, ठीक है। विकलांगों के लिए जो है पेंशन योजना एक अप्रैल दो हज़ार बारह से शुरू करी गई है। वरिष्ठ नागरिकों से संबंधित जो भरण पोषण संबंधी जो कल्याण योजना है वह जो है दो हज़ार का अधिनियम था ये, लेकिन राज्य ने 2011 में लागू किया था, ठीक है। वरिष्ठ नागरिकों से संबंधित यानी जो भी बुजुर्ग लोग हैं उनको, उनकी जो है भरण पोषण संबंधी जो योजना है, भरण पोषण उनके भरण पोषण के लिए एक योजना चलाई गई है। वह अधिनियम था हमारा 2007 का, तो ये अधिनियम था, लेकिन राज्य सरकार के द्वारा जो है इसको कब लागू किया गया? 2011 में। पूछा जाए कि वरिष्ठ नागरिकों के लिए भरण भरण पोषण संबंधी योजना राज्य सरकार द्वारा कब लागू की गई है, तो 2011 में। अगर पूछा जाए कि वरिष्ठ नागरिकों के लिए जो भरण पोषण संबंधी एक्ट कौन सा है, तो 2007 का एक्ट है, ठीक है, 2007 का एक्ट है और योजना 2011 में शुरू करी गई है। इसके बाद जो राज्य राज्य में जो जो राज्य युवा नीति है, राज्य सरकार के द्वारा युवाओं के बेहतर विकास के लिए जो है युवाओं को बेहतर रोजगार देने के लिए एक नीति लागू की गई है। वह नीति जो है कि 2011 में 5 सितंबर 2011 में राज्य युवा नीति लागू की गई है। 5 सितंबर 2011 में राज्य युवा नीति लागू की गई है, ठीक है। इसके अलावा प्रधानमंत्री रोजगार योजना जो है प्लान जो है लागू किया गया है, यो, योजना प्लस को लागू किया गया है, प्रधानमंत्री रोजगार प्लस योजना 2005 में उत्तराखंड सरकार द्वारा प्रधानमंत्री रोजगार प्लस योजना। पूछा जाए कि प्रधानमंत्री रोजगार प्लस योजना कब लागू की राज्य सरकार द्वारा? 2005 में लागू की गई है, ठीक है। इसके बाद जो है अटल खाद्यान्न योजना की भी शुरुआत की गई है। अटल खाद्यान्न योजना जो ग्यारह फरवरी 2011 से लागू की गई है। अटल खाद्यान्न योजना गरीबों तक जो है कि उन्हें संतुलित आहार और जो है कि किसी तरह की उन्हें जो है कुपोषण की दिक्कत ना हो, तो गरीबों के लिए जो भूखे रह जाते हैं लोग, उनको जो है कि ये योजना शुरू, उनके लिए ये योजना बनाई गई है अटल खाद्यान्न योजना। ये जो है ग्यारह फरवरी 2011 से, ग्यारह फरवरी 2011, ठीक है, याद रखना है। जायका योजना दोस्तों, ये जापान के साथ एक समझौता किया गया जायका योजना। जायका जो है एक कम, जापान की जो है कंपनी है, जिसमें जो है वन पंचायतों के विकास के लिए, वन पंचायतों के विकास और जो है उसमें रोजगार तथा उनके संरक्षण के लिए जायका योजना। पूछा जाए जायका योजना किससे संबंधित है? जायका योजना वन पंचायतों के संरक्षण और रोजगार हेतु, ठीक है। किस देश की कंपनी जायका है? जो जायका जो है जापान की कंपनी है, ठीक है, आपको याद रखना है। इसके अलावा अगर हम बात करें जो मुख्यमंत्री स्वास्थ्य बीमा योजना है उसका आरंभ किया गया 10 अप्रैल 2015 से शुरू किया गया है। 10 मुख्यमंत्री स्वास्थ्य बीमा योजना 10 अप्रैल 2015 में। पूछा जाए मुख्यमंत्री स्वास्थ्य बीमा योजना कब शुरू की गई? 10 अप्रैल 2015 से शुरू की गई है। आरोही परियोजना जो है, जो कि कंप्यूटर शिक्षा के लिए था, आरोही परियोजना कब से शुरू करी गई है? 2002 से। आरोही परियोजना कब शुरू करी गई है? 2002 से। आरोही परियोजना किससे संबंधित है? कंप्यूटर की शिक्षा से संबंधित है आरोही परियोजना। देवभूमि मुस्कान योजना कब आरंभ की गई है? देवभूमि मुस्कान योजना जो है 2009 में शुरू करी गई है। ये जो है शिक्षा के लिए, शिक्षा से जो वंचित वर्ग हैं उनके लिए है। पूछा जाए देवभूमि देवभूमि मुस्कान योजना किससे संबंधित है? जो लोग शिक्षा से वंचित हैं उनको शिक्षित करने से संबंधित है। देवभूमि मुस्कान योजना कब शुरू की गई? देवभूमि मुस्कान योजना, देवभूमि मुस्कान योजना 2009 में शुरू करी गई है, ठीक है। इसके अलावा जो है ऋषिकेश एम्स की स्थापना, ऋषिकेश एम्स की स्थापना जो है 2004 में की गई है और जो है कि फरवरी 2004।
से जो है इसका जो है कार्य यहाँ पर शुरू किया गया, यानी यहाँ पर चिकित्सा का कार्य शुरू कर किया जाने लगा, लोगों का जो है इलाज किया जाने लगा फरवरी 2004 14 से। लेकिन फरवरी 2004 में इसका शिलान्यास किया गया था, तब से ये एम्स बनना शुरू किया गया था। पूछा जाए ऋषिकेश एम्स की स्थापना कब की गई, तो आपको आंसर देना है फरवरी 2004 में। पूछा जाए कि ऋषिकेश एम्स ने अपना कार्य कब आरंभ किया, तो फरवरी 2014 में कार्य शुरू किया, दस वर्ष के बाद, ठीक है, दस वर्ष तक ये बना। गोपेश्वर चमोली में जो है एक जो है ट्राम, ट्रामा सेंटर की स्थापना की जाएगी। गोपेश्वर चमोली में एक ट्रामा सेंटर की स्थापना, पूरी तरह हाईटेक जो है कि फैसिलिटीज़ यहाँ पर प्रोवाइड की जाएँगी ट्रामा सेंटर में, ठीक है, चमोली गोपेश्वर में बनाया जाएगा। इसके बाद जो है कि राज्य में जो पंचायती राज विधेयक पारित किया गया था, राज्य में जो पंचायती राज अधिनियम जो है सत्रह मार्च 2016 में पारित किया गया था और जो है चार अप्रैल 2016 से इसको लागू किया गया था, ठीक है। पंचायती राज विधेयक जो है जो है राज्य के द्वारा जब कब कब पारित किया, वन पं, ये जो है पंचायती राज विधेयक की बात हो रही है, पंचायती राज विधेयक, ठीक है, राज्य सरकार के द्वारा सत्रह मार्च जो है 2016 में इसको पास किया गया था और चार अप्रैल 2016 में इसको लागू किया गया। पूछा जाए कि पंचायती राज विधेयक कब पास किया गया, तो सत्रह अप्रैल 2016 में। पंचायती राज विधेयक राज्य में कब लागू किया गया, तो चार अप्रैल 2016 में, ठीक है। इंदिरा गांधी अम्मा कैंटीन योजना कब शुरू की गई है, भोजन से संबंधित ये योजना है, पंद्रह अगस्त 2016 में, पंद्रह अगस्त दो हज़ार पंद्रह में इसको की गई, पंद्रह अगस्त 2015 में, पंद्रह अगस्त आपको स्वतंत्रता का दिन याद रहेगा, और 2015 में, ठीक है, देहरादून में की गई थी। इंदिरा अम्बा अम्मा कैंटीन योजना भोजन से संबंधित है। यहाँ पर ये अस्पताल में जो है, जो भी हमारे हॉस्पिटल्स हैं उसमें जो है ये सेवा उपलब्ध कराई जा, जा रही थी, इंदिरा अम्मा कैंटीन योजना, ठीक है, भोजन से संबंधित है, पंद्रह अगस्त 2015 में शुरू की गई थी। नमामि गंगे का शुभारंभ कब किया गया? नमामि गंगे का शुभारंभ दोस्तों दो हरिद्वार में सात जुलाई 2016 से किया गया। नमामि गंगे सात जुलाई 2016 से हरिद्वार में नमामि गंगे का आरंभ किया गया हरिद्वार से सात जुलाई 2016 में, आपको याद रखना है, ठीक है। इसके बाद जो है लोक संस्कृति दिवस जो है कब मनाया जाता है? लोक संस्कृति दिवस जो है चौबीस दिसंबर को मनाया जाता है और इंदिरामणि बड़ौनी जो उत्तराखंड की जिनको गांधी कहा जाता है, इंदिरामणि बड़ौनी को, उनके जन्म दिवस पर मनाया जाता है। पूछा जाए कि लोक संस्कृति दिवस किन के जन्मदिन पर मनाया जाता है, तो इंदिरामणि बड़ौनी के जन्मदिन पर। और लोक संस्कृति दिवस कब मनाया जाता है? चौबीस दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। उत्तराखंड का जो है राज्य गीत दोस्तों बनाया गया है सोलह फर सो दो हज़ार सोलह में इसको बनाया गया है। छः फरवरी दो हज़ार सोलह को जो है राज्य गीत राज्य गीत बनाया गया है, जिसको जो है हेमंत बिष्ट के द्वारा लिखा गया है। और ये गीत है उत्तराखंड देवभूमि मातृभूमि सत सत नमन वाला गाना है ये, उत्तराखंड देवभूमि मातृभूमि, ठीक है, राज्य गीत है उत्तराखंड का। किसने पूछा जाए कि उत्तराखंड का राज्य गीत किसने लिखा है? हेमंत बिष्ट ने। और इसमें स्वर किसने दिया? नरेंद्र सिंह नेगी के द्वारा इसको स्वर दिया गया है। साथ में जो है कि इसको जो है कब घोषित किया गया है राज्य गीत को, उत्तराखंड का राज्य गीत कब घोषित किया गया? जो छः फरवरी दो हज़ार सोलह में राज्य गीत घोषित किया गया, ठीक है। आद, सांसद आदर्श ग्राम योजना शुभारंभ का शुभारंभ जो है किया गया था वो ग्यारह अक्टूबर 2014 में। ग्यारह अक्टूबर 2014 में कब शुरू किया गया है?
ग्यारह अक्टूबर 2014 को जो है शुरू किया गया है सांसद आदर्श ग्राम योजना, ठीक है। सांसदों के द्वारा ग्राम को गोद लेना और उनके विकास के लिए कार्य करना, ये जो है ग्यारह अक्टूबर 2014 में जो एनडीए की सरकार, नरेंद्र मोदी की सरकार आएगी, आई थी, तो उस दौरान जो है कि प्रत्येक गाँव, एक एक प्रत्येक सांसद को जो अपने कार्यकाल के दौरान एक गाँव को जो है गोद लेने के लिए कहा गया था, वो उसी के तहत सांसद आदर्श ग्राम योजना ग्यारह अक्टूबर 2014 में, ठीक है। पुरोहित पेंशन योजना शुरू करी गई थी, जो है कि वो इसकी इतना ज़्यादा कुछ अभी मायने नहीं है, लेकिन फिर भी आपको बता दे रहे हैं यहाँ पर ग्यारह अक्टूबर 2014 में पुरोहित पेंशन योजना शुरू करी गई थी। और किसान पेंशन योजना 15 अगस्त को जो 2014 से शुरू करी गई थी। किसान पेंशन योजना खासा महत्वपूर्ण है क्योंकि किसानों के विकास के लिए अभी एनडीए सरकार काफ़ी काम कर रही है। 2022 तक जो है किसानों की आय दुगनी करने का जो है लक्ष्य रखा गया, लेकिन जो कि काफ़ी मुश्किल नज़र आ रहा है फिलहाल। लेकिन किसान पेंशन योजना जो है कि वो शुरू करी गई पंद्रह अगस्त दो हज़ार चौदह को, ठीक है। इसके बाद जो है राज्य में जो है हिमालय दिवस मनाया जाता है। हिमालय दिवस जो है नौ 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 दिसंबर नौ सितंबर को मनाया जाता है। नौ सितंबर 2014 से जो है प्रत्येक वर्ष जो है नौ सितंबर को जो है नौ सितंबर को अब हिमालय दिवस मनाया जा रहा है, ठीक है, नौ सितंबर को, ठीक है। राज्य में हिमालय दिवस कब मनाया जा रहा है? नौ सितंबर। कब से मनाने की शुरुआत हुई है राज्य में हिमालय दिवस? दो हज़ार चौदह से शुरू हुई है। और कब मनाया जाता है? नौ सितंबर नौ सितंबर को, ठीक है। राज्य में हिमालय दिवस नौ सितंबर आपको याद रखना है। इसके अलावा कुछ अन्य योजनाएं हैं। प्रत्येक जो है तहसीलों को दोस्तों जोड़ने के लिए एक जो है स्वैप योजना, स्वै स्वान योजना, स्वान योजना क्या है? स्वान योजना जो है प्रत्येक तहसीलों को जो है कम इंटरनेट यानी कंप्यूटर से जोड़ना, प्रत्येक जो है कि तहसीलों को जोड़ना, एक दूसरे से जोड़ना जो है स्वान योजना है, ठीक है, स्वान योजना। इसके साथ जो है कि दोस्तों एक और योजना यहाँ पर रही है जो कि मुख्यमंत्री जो है आंचल अमृत योजना थी, जो कि मुख्यमंत्री आंचल यो, अमृत योजना जो है सात मार्च को 2019 से ये शुरू करी गई है, 2019 से 2019 से शुरू करी गई है मुख्यमंत्री अमृत यो अमृत आंचल योजना, ठीक है, ये आंचल अमृत योजना है, ठीक है। इसमें क्या है कि आंगनबाड़ी में जो है कि बच्चों को दूध से संबंधित ये योजना है। आंगनबाड़ी में जो है कि ये दूध से संबंधित योजना है। छोटे बच्चे जो आंगनबाड़ी के बच्चे हैं उनको जो है कि सप्ताह में जो है कि दूध देना इसमें इसके तहत है। और ये कब शुरू करी गई है? सात मार्च 2019 से शुरू करी गई है मुख्यमंत्री आंचल अमृत योजना 2019 में, सात मार्च, दूध से संबंधित। अगर पूछा जाए कि मुख्यमंत्री अमृत आंचल योजना किससे संबंधित है तो ये दूध से संबंधित है आंगनबाड़ी के बच्चों के लिए, ठीक है। इसके अलावा जो है कि दोस्तों यहाँ पर ऐसी कोई अब इतनी बड़ी योजना कोई है नहीं कि जो कि यहाँ पर छूटी हो। अगर कोई भी योजना छूटी हो तो आप अपने से देख लीजिएगा। उम्मीद है कि ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो थोड़ा सा लंबा जरूर हो गया क्योंकि लगभग हमने सारी योजनाओं को इसमें जो है समाहित करने की हमने कोशिश करी थी। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों से अवश्य साझा करें। साथ ही हमारे चैनल स्टडी सर्च पॉइंट को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं। मिलेंगे आपको अगले वीडियो में दोस्तों। ये वीडियो केवल आने आगामी परीक्षा को रिवीजन को देखते हुए बनाया गया था। शुक्रिया।